हर्याना महराश्र सहेत उपचुनाओं के नतीजों से अब पर्दा जो है वो उठने लगा है महराश्र के चुनाओं में अब कमल खिलना तैमाना जा रहा है लेकिन हर्याना में बीजेपी के खेमे को बड़ा जटका लगा है हर्याना में 75 पार की उम्मीदे खत्म होती नज़र आ रही है बेशक ऐसे में कहा जा सकता है कि कहीं खुशी है तो कहीं गम नमस्कार आप देख रहा है R9 TV मैं हूँ आपके साथ श्वेता भटा चा रहा है यूँ तो महराश्र में बीजेपी की सरकार बनते नज़र आ रही है और दूसरी तरफ हर्याना की अगर हम बात करें तो बीजेपी की उम्मीदों को छटका लगा है एक तरफ हर्याना में सियासी फिजा बदलते हुए नज़र आ रही है तो दूसरी तरफ बीजेपी के कई मंत्रियों की हार ने बीजीपी के बुद्धी जीवों की पेशानियो पर अब बल डाल दिया है जनादेश वक्त के साथ सामने आ रहा है इस जनादेश के माइने क्या कुछ है इस पर आज की हमारी वहस जो है वो रहने वाली है हमारे साथ सभी पार्टियों के तमाम महमान जो है वो जुडेंगे और हम जाने की कोशिश करेंगे कि कहां कितनी तो हर्याणा में मनोहस सरकार के मंत्रियों ने लुटिया जो है वो दुबा दी है वहीं किंग मेकर बनकर दुश्यन चोटाला जो है वो उभर कर सामने आए है अपनी विरासत को दुबारा खड़ी करने में बेशक कॉंग्रस ने काम्यावी हासल की है लेकिन बीजेपी और कॉंग्रस को पूर्ण बहुमत नहीं मिला है सत्ता के शिखर पर बैठी बीजेपी को हर्याणा में निराशा हात लगी है ना तो 75 पार का नारा काम आया और ना ही सरकार के दावे और बादो का असर दिखाए दिया क्योंकि नतीजे तो यहीं कह रही है हर्याणा में कॉंग्रस अपनी खोई होई विरासत वापस पाने में काम्याब होती दिखाएगी रही है कॉंग्रस को पूर्ण बहुमत तो नहीं मिला लेकिन संजीर नी वहीं पूरे विश्वास के साथ जीत के हुंकार भरने वाली बीजेपी धराशाई होती नजर आ रही है सत्ता की इस लड़ाई में कॉंग्रस और बीजेपी का कड़ा मुकाबला है दोनों पार्टियों में किसी को बहुमत तो नहीं मिला लेकिन सरकार बनाने की कवायत शुरू हो गई है ऐसे में जेजेपी किंग मेकर की भूमिका में उबर रही है सबकी नजर दुश्यंत चोटाला पर है नई पार्टि जेजेपी बना कर हर्यान के रण में उत्रे दुश्यंत चोटाला को राजनीती विरासत में मिली है और चुनाव में भी इसकी जलक देखने को मिली अब हर्यान का ताज किसके सिर पर होगा ये अब दुश्यंत चोटाला पर निर्भर कर रहा है हर किसी के जहन में ये सवाल उठ रहा है कि आकर कॉंग्रेस के पक्ष में ये उभार कैसे संभव हुआ और कौन से फैक्टर इसके लिए जिम्मिदार है दरसल 2014 में हव्याना में मनोहरलाल के नित्रुत में सरकार बनने के साथ ही राजिस सरकार से जाटो की नाराज की शुरू हो गई थी राजिकी राजनिती में परंपरागत रूप से जाटो का बोल बाला रहा है और ऐसे में किसी पंजाबी को बीज़िपी की तरफ से सियम बनाना उन्हें नागवार भुगरा इतना ही नहीं बीज़िपी ने 2019 के वधनसवाद चुनाव के लिए टेकट देने की प्रकुरिया में भी चाटो को नाराज कर दिया था बहरहाल अब देखना होगा कि जेज़िपी किसका साथ देगी और हर्याना का दाज किसके सिर पर होगा तो तस्वीर जो है वो धीरे धीरे अब साफ होने लगी है और कमोबेश इस्तिती यही रहने वाली है महराश में कह सकते हैं कि कमल ने दुबारा से बाजी मार ली है लेकिन पेच अभी भी फसा हुआ है क्योंकि कुछ देर पहले ही उद्धव ठाकरे ने प्रेस कॉंफरेंस की और जो टेवर उद्धव ठाकरे के नजर आया है उसने कहीं न कहीं बीजेपी के पेशानी पर बल जरू डाल दिया फिफ्टी फिफ्टी फॉर्मुला याद होगा लोग सभा में ये बात उठी थी और फिर आज दोहर आया है उद्धव ठाकरे ने सीम कैंडिडेट पर भी कह दिया है कि इस पर भी बात होगी तो जो बात हो रही थी कि देवेंद्र फर्णवी सी चेहरा होंगे अब यहां प अमल की इस्तिती जो है वो बिल्कुल चाबी जो हो चली गई है जेजेपी के हाथ में वो पार्टी जो ग्यारा महीने पहले आई है इस्तित्व में उसके हाथ में आज चाबी है और यहां दुश्यन चौटाला की राजनीती देखिए कि वो भी साफ नहीं कर रहे हैं कई चौदरी कॉंगरस के नीता इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है ध्रणविन चौदरी प्रवक्ता सबसवागत और भी जेपी के प्रवक्ता गुलरेट शेख बर समारेंहे और ब्यृत सूजर जो चुके हैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहल और इंजिनियरिंग में कही न कहीं पक्षियों हमसे अधिक स्कोर किया है उसके कोई दोर आय नहीं है और हम इसमें मन्थन भी करेंगे चिंदन भी करेंगे कि ऐसा क्या हुआ कि हम अपने राश्ट्रवाद और विकास के जो नीचे जो फॉक्का फॉर्मूला थे जो हमारा वि भाजनकारी तत्व हैं समाज के जो जातिवादी तत्व हैं चातिवाद के फॉर्मूले को परकुलेड कर लिए और जीद गए लिकिन यह जी ठीक है हारो जीद लोकतंतर में जुडवा भाई होते हैं और हम हारे तो कहीं भी नहीं है हम दोनों जगा अपनी सरकारे बना रहे लेकिन जो हमारी अप्यक्षा थी उस अनुरू रिजल्ट नहीं आया है उसको मन्थन होगा चिंदन होगा लेकिन हमको एक बात का अज सुर्फ बदले हुए है आपके बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं अरे सर हमने ही आपसे बात चीत की थी जो जीत का दावा ठोक रहे थे जो राश्ट्रे मुद्धे को आप इनकैश कराने की बात कह रहे थे और पानी पीपी के कोसना की राश्ट्रवाद के मुद्धे पर क्यों नहीं विपक्ष को क्यों तिल मिलाहट हो रही है आज बिल्कुल सुर्बदले हुए है सर तो मैं भी तो यही कह रहा हूँ, मैं यही तो कह रहा हूँ कि हमारे राश्ट्रवाद और विकास के जो दो मुद्दे हैं उसको हम इतना नीचे तक परकॉलेट नहीं कर पाए उसमें क्या कवी रही परकॉलेट करने में इस पर हमको विचार करना है लेकिन एक बात खुशी है अगर आप देखिये जो तस्वीर सामने आ रही है पूरी तस्वीर तो फिलहाल जो है खुलकर आज आएगी जब तब पर इस पर अच्छे से चर्चा कर लेंगे लेकिन अभी जो तस्वीर है वो लगबग लगबग फाइनल मानी जा रही है तो अगर आप यह हर्याना की तस्वीर देखिए तो ग्रामीन शेत्र और जाट लैन इन्होंने नकार दिया है अब यहां आप कहेंगे कि राश्वाद का मुद्दा नहीं चला तो समझना चाहिए न सब कि कहा आपको जो लोग मैं मैं वही कह रहा हूं मैं कि हमने किसी प्रकार की जातिवादी राज़िती नहीं करी और ना हम आगे भी करेंगे मैं पुना यहीं बोल रहा हूं देखिए चाहे मनुहलाल खटर हो चाहे देविन फड़नवीस हो और इनके पहले आता हूं में शिवरास सि कम्यूनिटी के हैं जिसका वोट पर तेशाद उसे जाती करते नहीं है लेकिन बांते जन्ता पार्टी जात के आधार पर नहीं राजनीती करती है वो करती रहेगी वह हमको इस बात का दुख नहीं हमको दुख इस बात का है जी ऐसा क्या हुआ कि हमारे कारेकरता निजियर तक राष्ट्रबाद और विकास का संदेश नहीं ले जा पाए दूसका हम चिंतन करेंगे चलिए चिंतन करने की बाद भी चलिए मतलब कुछ साटगाट हो गया क्या सर कहना चाहेंगे कुछ हर्याना में भी आप कह रहें सरकार हमारी बन रही है आकड़े ही नहीं है आपके पक्ष में कि बादचीत हो गई है कॉंग्रेस में तो ओफर किया अतसर खबर थी मीडिया में कि कॉंग्रेस ने दुश्यान चोटाला को ओफर किया तो आप बता दीजे अंदर खाने बीजेपी की भी बादचीत चल रही है क्या देखिए देखिए मैं जितनी पात उष्यान चोटाला से मेला हूं और आपने विनको इस्टेडी किया होका वे काफि इंटेलिजेंट व्यक्ती है और इंटेलिजेंट व्यक्ती होने के नते वे अपने राज्जनिश एक भवि शुका आर्म बेही खराब नहीं करेंगे आपकी यह जो सेंटेंस है ना यह सेंटेंस ना सर कुछ और इशारा कर रहे हैं यहां जीतेंदर जी भी हस रहे हैं यह ज्यां आपकी सब्सक्राइब नाम बता है वह दिए पर आप भी अपर आप लगा रहे हैं और भी जिसीड़ के आप आप दाया है आरे अरसरी अरिए जी में आऊंगी आप तक गुल्रेजशीक जो कह रहे हैं जीते इंदरि चौधर यहां हस रहते जिस तरह की बात कह रहे है। क्लेवर आदमी है दुशियन चौटाला को आपने भी स्टडी किया होगा यह किस तरह एक तरफ तो कॉंग्रेस ओफर कर रही है सर पहले इस पर भी कितनी सचाई है क्योंकि इंटेलिजेंट है हां मतलब इंटेलिजेंट है तो वो ने अपना भवीश नजर आ रहा है यह लोग तो जो इनके हमारे की पार्टी के जब देश की गवह मंत्रियों हो तो कंसिल करने अफाद मीटिंग बुला लिए खट्र साथ पुला लिए आप सेटिंग करेंगे और और कोई काम नहीं नहीं करते सफ आहुआ तो इंतजार भी नहीं हो तिक नहीं साफ हो जाया है आपने तो इंटेलियों थोड़ीए इनका प्रदाघ्जटर समुद्धर उसका एक करण या भी है मिझे है अब यह दो लोग पार्चियों की बात अप्सुत हैं यह देखिए जब हम उनसे कहते थे कि आपके कोई बले लीडर हर याणा में चुनाव प्रिचार नहीं करते हैं तब यहीं बैठके कॉंग्रेस के प्रवक्ता कहते थे कि नहीं हमने हम वो मुझ्टे उठा चुके हैं जो जनता से जुड़े हुए है आज जो आकड़े कुछ और बता रहे हैं तब यह कह रहे हैं कि हमारे किसी बड़े लीडर ने यह सर अरे गुल्रेट जी सीख तो आपको भी लेने की जरुरत है और चिंतन करने की नहीं चिंता की जरुरत है सारी पार्टियां और उनके जो भी नेता स्टेटिस थे सब बड़े इंटेलिजेंट थे और हैं और रहेंगे भी लेकिन जनता के सामने सब की इंटेलिजेंसिया फेल हो गई यह सब इतने ही इंटेलिजेंट है तो क्यों नहीं कॉंग्रेस पचास पसबन ले आई बीजेपी पिछली साल के पिछली बार का परफॉर्मेंस को मेंटेन कर पाई सब लोग अपना अपना बेहतर करने की कोशिश में है पेश फसा हुआ है चार-चार दिन और लगेंगे चाहे वो जेजेपी हो चाहे बीजेपी हो जिनको बेहतर मिलेगा कॉंग्रेस ने अपना ओफर दे दिया कि भाई आप हमारे साथ मिल जाएए लेकिन अभी भी सारी च में किया हुआ मेहनत कहां काम आता है राजेपाल इनके होंगे तो राजेपाल तो बोलेंगे ही कि भाई जो सबसे बड़ी पार्टी है हम उसको बुला रहे है नेचुरल बेनिफिट यह मिल गया अब यह बोलेंगे कि हम 20 दिन में या 10 दिन में अपना पहुमत साबित बट नेचुरल वे में जो है उनका जुकाओ हो जाता है कि भाई यह सरकार बनाने जा रहे हर पार्टी को अपना पॉलिटिकल बेनिफिट देखना है ऐसा नहीं है कि कोई त्याग करके बैटी है शुशेना का एक्जामपल आप देख लीजे जैसे ही उनकी सीटे वो कंफर् बज़े दस बज़े तक election commission जब press conference करके final कर देगा तो असली चेहरे सारी पार्टियों के तब आएंगे उसके बाद जो इनके बयान आएंगे जो नया दौर शुरू होगा एक चुना होना अभी और बाकी है यह तो जनता का चुना होता राजनेताओं का अंदर का जो चुना होना है उसी के लिए आप देखिए सारे बड़े बड़े नेता अपनी रैलिया यह सारी चीजे मिटिंग कैंसिल करके पहुँच गए हैं एक दूसरे से मिलने में मिलने जुलने में फोन करने में लग गए हैं किसी भी पार्टी के हो तो जरा election commission का final देख लेते हैं फिर इनक ग्रामीन शेत्र और जाट लैंड जो था उसने नकारा है बीजेपी को और पहले भी बीजेपी ने सारे सिटिंग अमेले को टिकट नहीं दिये थे तो जो गणित लगाया गया था क्योंकि अभी भी मिनिस्टर्स जो हैं वो अगर हार जाते हैं तो वो गणित काम नहीं आया जनता पार्टी की की विकास को थोड़ा साइड करके रास्ट वाद की एक बार फिर लहर चुकि लोग सभा में ये बाड़ा जाचा परखा और कारगर हतियार इनों को लगा उसी के बदौरत ये चाह रहे थे जिसका नतीजा हुआ कि ठीक है रास्ट वाद भी हमें चाहिए रास्ट भी चाहिए हमें और रास्ट के लिए जंडा लेके भी दोड़ेंगे लेकिन कम से कम पेट में अन्न हो सिक्षा हो स्वास्त हो बेरोजगारी खत्म हो गिर्ती अर्थ वेवस्ता पर बात करी जाए ये बात समझ नहीं पाए और इनको मुह की खानी परती हर्याना में यदि कॉंग्रेस पार्टी अपने अन्रूरी कलह की शिकार नहीं बनती है यदि कॉंग्रेस पार्टी मजबूती के साथ लगती तो आज जो आपको यह आठका हुआ पेज दिखाई दे रहा है वहां पर भारती जाना पार्टी साथ होती और खुद कह भी रहें जीते इंद और आप कहते हैं कि कोई हमारा बड़ा लीजर रैली ही नहीं कर पाया लगातार हर एक शिते इंद्र जी तो कॉंग्रेस के हैं और राहूल गानी ने दो रैलियां की हरें लेकिन आप तो कह रहे थे आप तो कह रहे थे कि हम जो हैं जनता के मुद्दे उन तक ले जा रहे हैं यूपी पे अगर बात करें संजीव जी तो जिस तरह से यहां की तस्वीर दिखेंगे जो सेमी फाइनल मैच माना जा रहा था कि यह 2022 के पहले एक तरह से सेमी फाइनल है उसमें भी जो बीजेपी की हालत है वो कहले कहीं न कहीं सपा जो लग रहा था एक मुलायम सिंग अगर यूपी उपचुनाओ की बात कर ले तो यहां पे भी एक मैसेज जाता है सीधे तो और बीजेपी को जितने जो पिछले दिनों में देख ले कांड हुए है कमलेश तिवारी हत्या कान्ड हो चिर्मयनंद्ठ का केस हो या फिर सुपर्म कार्ट को खुद कहना पड़ता है कि हां जगल राज है तो क्या लगता है कि कही न कहीं यह सर्न नुकसान उठाना पड़ रहा है वीज़पी को कि अपने पूरे इलेक्शन के बयान आता है अपने केवन और केवन देस्के जनता को उल्हाने का काम किया और जनता ये बात इस बार समझ चुकी है हर बार जहां से मैं नहीं आती है। लोगों की स्ट्राइजी रही सर कि वैस्ट्रवाट का मुद्ध उठाएंगे और हर राज्जी को हम साथ लेंगे वो तो कहीं न कहीं फेल होता नजर आ रहा है तो वसूली नहीं आप अपने शब्द वापस लीजिए बिल्कुल नहीं परसाद होता है अगर रास्लबाद का गुडगान करता है तो उसमें बुराई क्या है उसके बदले में वोट बागेंगे हिंदुस्तान आपका है क्यों मेरा नहीं है अगर कोई बदले में वोट बागेंगे आप मेरी द्यस्पर्टी आप तैकरेंगे आप तैकरेंगे कि अगर कोई खटना होती है और सत्ता पक्ष जो है चाहे कॉंग्रेस विजे भी हो क्या किया क्या वो जवाब न दे अरे आप बाए भी नहीं है यह चीज हुई कि कुल्रेट शेक क्या आप मानते है कि क्या आप मानते हैं कि का आप मानते हैं गुल्रेट शेक। संजीब जी एक मिनट जी गुल्रेट शेक क्या आप मांदें कि राज्जों पे बुद्दे जो है वो थोपे गए और ये कहीं ना कहीं जी स्ट्राटेजी जो है वो फेल हुई है एक मिन जी अच्छा काम करें तुरो स्टेट गर्मेंन अच्छा काम करें तो लेकिन रास्त्रवाद को पहने श्रीपर नहीं तो आप लांगचन कि लगार रहे हैं एके मिश्राजी और संजीर कॉशिक जी यहां मुद्दा राश्रवाद पर बात करने पर किसी को अतराज नहीं है लेकिन यहीं पूछ रही हूँ कि क्या गुलरेज शेक सवाल आपसे यह है कि आपने जो मुद्दे उठाए हर पार्टी की अपनी स्ट्राटीजी होती है सर और गलत नहीं होती है आपने शायद मूड यही भापा कि इन मुद्दों पर हम राज्यों को साध लेंगे लेकिन जिस तरह से नतीजे आए हैं महराश में हाला की कमल खिल रहा है लेकिन नतीजे देखिए सर तो आपको समझ में आएगा कि कहां कहां पार्टी खिसकी है वैसे हर्याणा में भी तो बीजे अगर हम यूपी की बात कर ले सर तो यूपी में भी आप नीचे आए हैं आपकी सीट थी लेकिन आप फिर भी नीचे आए हैं तो क्या आप मानेंगे कि जब देश का चुनाव होता है लोकसभाई एलेक्शन तब तस्वीर अलग होती है राज्यों के चुनाव में मुद्धे अलग होते हैं यहां कही न कहीं बीजे पी जो है वो बैक फूट पर है आप एक ही एक ही तीर से सभी सभी को साधनी के कोशिच कर होते है गुल रेक पूरी कोशिश की कि सेंध लगा दे आजम खान जिस तरीके से उनका किला है वो ढाने की कोशिश की गई लेकिन किला तो ढ़ा नहीं अब क्या मानते इसे देखिए अभी भाजपा के नेता बोल रहे हैं कि अभी अखले जी को लेकर हमने कमेंट किया ये गलत बात है आज की तारीक में अगर हमारे देश में कोई सबसे काबिल नेता है पढ़े लिखे और इमानदाब तो अखले से अ सब्सक्राइब करते हैं अपना ओफिस तोड़ कर लिया आपके ने किन्ता छोड़ा ओफिस था लेकिन वहाइं कि पूरी कोटी कप जागर अपना चोफिस बना लिया है प्रदेश की जनता से वह अलग बात प्रदेश की जनता है सब्सक्राइब पार्टी को पहुमत नहीं दिया और आपको पहुमत में देखिए हम तो सब्सक्राइब कि आज आप कुछ चिंतन के मूड में बैठे होंगे लेकिन यहां पर ऐसे घ्ला कहस रहे हैं जैसे पचासी किसी खरियाना में आ गई हो अरे सर आज तो चिंतन के मूड में बैठ जाईए ने वह पहले ही कि दोनों जगार दोनों जगा सरकार बना रहे हैं कि मिश्वा कह रहे हैं ना तो सांदाम दंड भेद यह तो राजमती है मैं बोलता हूँ मैं तो अभी भी बोलता हूँ सारी भाजियों को मेरी तरफ से बढ़ाई मैं यह भी बोलता हूँ कि एक डपांग ठाई का पहुचा दिशेगा जिपाव लिए ने गुल्रेशेख मेरा सवाल रामपूर की सीट पर इसलिए सवाल था साई क्योंकि बीजयती तमाम कोशे कर लिए नहीं सवाल तो उठेंगे गुल्रेशेख क्योंकि रामपूर की सीट के लिए आपने क्या नहीं किया यह आजम खान पर जितने आरोप लगे और जितने केसिस आजम खान पर आएं वो कहना था आजम खान का कि 22 किलो वजन जो है इतनी खुशी का पहार तूटा है कि 22 किलो वजन कम हो गया तो मेरा कहना है कि एक ही दिन में लगता है आजम खान का 22 किलो वजन कहीं बढ़ ना जाए आज़ा जी इसका ध्यान रखना होगा हमने 55 लाग महिला को समाजवादी पैंसन दी दुनिया में कई सो कंट्री हैं 200 कंट्री का अस्पार प्रता पर लिए जीत वह अपने सभी प्रत्यासियों को हिर्दे से बधाई देता हूं और मेरा विश्वास है कि उनकी ये जीत उन्हें जन विश्वास का प्रतीग भी बनाएगी है उनकी सक्रिय भूमिका प्रदेश के विकास और प्रगदी में उनकी महती भूमिका होगी इस विश्वास के साथ मैं और ओप्चुनौ में विधान सभा के विफिन सीटों पर विजई चितने भी हमारे नौ निर्वाचित प्रत्यास जो जन प्रत्यासि बने हैं इन सभी को हिर्दे से बधाई देता हूं अपनी शुप कामने देता हूं यूपी के सीम योगी आदतनात जो की बधाई दे रहे थे जो भी प्रत्याशी जीते हैं उन्हें लेकिन एक चिंता नजर आ रही थी यहां चेहरे पेरे यह एक सवाल जरूर उठता है कि जब भी उप्चुनाव हो चाहे कुछ हो अगर सरकार आपकी है तो सवाल आपसे आदतनात पर सवाल उठ गए थे और उसके बाद हमने देगा था लोग सभा में कैसे बढ़ चड़कर योगी आदतनात ने चुनाव प्रचार किया था लाजमी है जब जीत हो रही है और जीत का क्रेडिट आप ले रहे हैं या आपको दिया जा रहा है तो हार का क्रेडिट क इसके जो रिजल्ट आ रहे हैं जैसे बीजेपी साथ पर दिखा रही है और अदर्स पर आप देखिए साथ में सर अपना दल भी है ने सुनिए लाई है तो आप उसको मानता हूं सपा बसपा को मैं यह बोलूँगा आप जीत रहे हैं तो आप इसको बेस बना करके आगे के लिए मत रणनीत बनाईएगा कराना वगरे में भी यही हुआ था क्योंकि यह बड़ा इंडी विजूलाइजड टाइप का होता है यहां न कोई पार्टी का बहुत बड़ा नेता जाता है न कोई भी पार्टी पूरे अच्छे तरीके से इफर्ट भी नहीं डालती है अलती मत आप दोराईएगा जो आप लोगों ने पहले दोराया था तो इसको तो मैं कंसीडर ही नहीं करता हूँ जो जीत गए उनके लिए बढ़ाई जो हार गए वो अपना अच्छा कोशिश करे सवाल यहां पर यह है कि जो यह अपकी बार जो इलेक्शन हुए हैं क्वेस बीजेपी 70-75 नहीं अगर 50-52-55 सीट भी लाती ना तब भी मैं इसको बोलता बीजेपी के लिए जीत करके हार गए आप बीजेपी की लड़ाई खुद अपने स्टेटस को मेंटेन करने की है 48-50 सीट जो पाले थी आप उसी को मेंटेन कर ले उसके उपर जितना भी रह गा देखे सरकार चाहे एक सीट से जीते या एक वोट से जीते तो बेनिफिट तो सारा का सारा मिलेगा आप गोव अगरा में देख लीजे लेकिन यह दिखाता ये है कि बीजेपी की मशीनरी फेल हो रही है क्योंकि जो इनका अभी तक का एजेंडा था जो मुद्दया जो रण परिवर्तन आप देखेंगे आप एक बहुत बड़ा परिवर्तन देखेंगे आप थोड़े दिन रुख जाएए उसके बाद यह देखेंगे यहां सरकारे वगर जिसकी बननी यह बन जाए एक बहुत बड़ा चेंज आएगा और अब यह बीजेपी को भी समझ में आ गया है पूरी तरह से सोच विचार करके कि कहां क्या गलती हुई क्योंकि बहुत जारे गणित जो हैं वह आप लोगों ने लगा लिये थे उसके बाद यह इस्तिती है आप तो उद्दर ठाक रहे आँखे दिखा रहे हैं देखे शिता मैंने अपनी बात कारण भी किया था कि हम चिंतन भी करेंगे मंधन भी करेंगे और जो निखर के सामने आएगा उसको संगटनात्मा को रूप से हम उसका क्रियानवन करेंगे बहारत जंता पार्टी एक कंटिनियूस इवाल्वीं पार्टी है हम कोई stagnant water नहीं रुकावा पानी कि जो हो गए जठी के जीत गए तो जीत गए आगए तो आगए तो आगए प्रती एक चीज़ पर हम चिंतन करते हैं और अपने अपनी कारेश हैली में सुधार लाते हैं मैं उधारन दूगा आपको आपने देखा कि दिसंबर 2018 में तीन प कॉंग्रेस को लोकसभा में तो भारती चंता पार्टी तो इवाल्वीं पार्टी है सब चिंतन होगा चिंतन के बाद मंसर होगा जो निखर के सब्सक्राइब देना चाहिए जीते इंदर चौधरी जवाब देना चाहिए जो लोगों ने अरबियाई से एक लाख तीस क्रोड लिकाड़ा आप पब्लिक जानती है यह डिनाई करते रहे जो आपने उस पर गौर नहीं परमाए एक के मिश्रा ने ये बात बोली कि अगर ये चीज आप भाब लिये होते तो हर्याना की तस्वीर अलग होती जेजेपी के हाथ में चावी नहीं होती शायद कॉंग्रेस ने मेहनत कर दी होती तो और अच्छे से रिजल्ट आ सकते थे आप खुद मान रहे हैं आपने मेहनत नहीं थी सर्थ मैं मैं यह कहा रहा हूँ थोड़ी बहुत कमी रही है अभी भी आपको ओफर करना पड़ रहा है आप यूपी में यूपी के सटा से आप कई सालों से दूर है सर एक नट अब आप मुझे जरा आप मुझे जो कॉंग्रेस के में त्रहें अभी तक जो जाएंगे सो प्रतिश्यत भाहरतिया जनता पार्टी सरकार बनाईगे नतीजे आने बाकी हैं लगबाग आसपास हम पहुंच चुके हैं अब कर देगे हमारे जब अकेले की बन रही है तो हमें पूरा विश्वास है जो हमारा इंटरनल रिबोर्ट आ रही है इंटरनल फीड़बेक है कि हमारी मेजॉरिटी आएगी हमारी मेजॉरिटी आएगी एक मिश्वाजी आप कह रहे थे यह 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 देखिए एक तरफ बीजेपी का स्टैंड देखिए कि उनकी मेजॉरिटी नहीं भी देख रही है इन जूटे वादों के साथ नहीं जाना चाहते है जितने तमाम जो चीजें गिनवार रहे हैं यहां जीते इंद्र जी बैटकर लेकिन यह मुद्दे क्यों विपक्ष नहीं उठा पाता है जब चुनाओं में जाते हैं क्यों खुद सर आप खुद कह रहे हैं कि हमारा कोई टॉप लीडर जादा वहां जाकर नहीं आपने इवाद कहीं उठाना ही सफीसियंट नहीं होता है सर वुकाम तक पहुचाना उत्तापट टाई उठा है मुद्द आप ने किसके पहुचा यह पहुचाई क्या हूई क्या हूई क्या टेख्यां सूछ चार को हुई उ है रही धानि चद्डी और उसके बाद सर्फ जीच में भितो चोड़के 40 पारिवों कि जिस दिन सूची जारी उसके उप्चुनाओं में क्यों लिए है कि कॉंग्रेस मेहनत कर रही है खुद चुनाओं जीतने या सरकार बनाने के लिए नहीं दूसरों के लिए मेहनत कर रही है करनाटक में उन्हें यही किया जीते ही तुरंट दूसरों को बिना किसी सर्च के समर्थन दे दिया यही अरियाना में कर रहे हैं सेकंड लार्जेस पार्टी है और इन्होंने समर्थन दे दिया कि आप मुध्यमंत्री बनिये तो आप काम अपने लिए कर रहे हैं अपने जीतन नहीं देखो ऐसा है आप जैसा देख परोस होगे खिलाने को दोगों नहीं पब्लीक को तो सोचे बड़ अच्छा खाना है पब्लीक के सामने जूट बोलोगे पब्लीक तो बहकाओं में आती है यह लोग अब तक करी क्या रहे हैं छे साल से इनों आप नहीं आप जीतेंद्र यह कहरें जीतेंद्र जी हमने यूपी में काम किया प्रियांका गांधी जिस तरीके से एक-एक मुद्दे को उठाया एक डिप्टी सीमर जो है वो बोल देते हैं टुटर वाली नेता है प्रियांका गांधी और उपचुनाओं में कही न कहीं जलक दिख जानी चाहिए थी एक टाइम था जब आगे चल रही थी कॉंग्रेस एक सीट पर तो मैंने बोला शायद ऑक्सिजन मिल गया कॉंग्रेस को लेकिन वो भी नहीं तो यहां क्या इन्हें सोचनी की जरूरत नहीं है कि जब यूपी की जनता बिल्कुल त्रस्त है चाहे वो सपा हो बसपा हो और ब के लिए हम बात चीत करते हैं हमें लगता है कि आज नहीं तो कल कॉंग्रेस फिर वापस आएगी लेकिन अभी जिस तरह की बात है जो भी उनके नेत्री तो सिर्शनेत्री की बात है वो यदि पार्ट टाइमर यदि नेता बनेंगे तो फिर कॉंग्रेस की हालात यही है तब वो आए और फुल टाइमर राइविती करें मुझे लगता है उसके बाद में कुछ उधार आने की बुन जाश है आपको बताता हूं आपको एक्जाम में पास होने के लिए 33 नंबर चाहिए सो में से आप अगर 32 नंबर भी लाया ना उसका कोई मतलब नहीं है आपका क्या के वाल लीपाप होती करने गए हैं दिखाने के लिए कि जी चलो दो चाहर मीटिंग कर लिए और टीवी डिवेट में बोल दिया हमारी जान छूट गए जी हमने तो काम किया तो सर राजनीत यहसे नहीं चलेगी वन टू वन फाइट होती है मल्टी एंगुलर फाइट ह होती है 24 इंटू 7 आवर और 360 डे आपको काम करना पड़ेगा तब जाकर के कुछ परिवर्तन की उमीद करिए अगर वाइस आप सेकंड लार्जस पार्टी होते हुए भी सरकार दूसरों की बनाएंगे मेहनत आप करेंगे मजा कोई और देखे यूपी में तो जिस तरीके से और लोकसभा चुनाओ के पहले जो एक महाल तयार हुआ था एक तरफ महागडबंधन की तस्वीर बन रही थी लेकिन उस महागडबंधन में ही कई उस नाव में कई छेद देखने को मिले लग रहा था कौन लीडर होगा क्या शायद महागडबंधन कुछ कर जाए और सबसे मतलब मुझे आश्चर भी हुआ था लेकिन राजनीती में सब संभाव है तो बसपा और सपा ये दो साथ में आगे दल और मायावती की वो स्पीच मुझे याद है जब उन्होंने कहा था कि हमने गेस्ट हाउस कांड भुला दिया जनता के लिए जनता ने नकारा लोकसभा चुनाओं नहीं हुआ कि तुरंत आपने गडबंदन तोड लिया और आप उप चुनाओं में आपने अपनी सीटों पर खड़ा कर दिया फिर कैसे जनता के पास कौन से मूह से जाएंगे धरमदीर चौदरी ज़रा बता दीजे किस मूह से जाएंगे यह जो देश में फिरकाप्रस ताकते जब जब उठती हैं ना तो यह समिधान को मानती है और ना देश के कानून को मानती है और ना यह भाईचारे को मानती है हलाकि बात यहीं चल रहे थी कि लाजस पार्टी तो बीजेपी है अगर यह मुलाकात हो रही है तो मुलाकात के माइने क्या लिंका ले जाएं जोड के देखा जा रहा है कि स्टीफा दे सकते हैं इन दोनों स्टेट में तो दोनों स्टेट के वर्तमान मुख्यमंत्री उधर फर्नवीज जी है देवेंद्र फर्नवीज जी और इधर मनोहर लाल खटर क्यों केंद्रीय लेत्रितु को कोई इससे फ़र्ट नहीं पढ़ने वाला सर सुन लीजे मैं एक्स्पेंड करना हूँ इमीडियेंट पॉइंट नमबर वान आपके सवाल खा इनकी मुख्यमंत्री की कुरसी गई कौन से केंद्री मंत्री की कुरसी कौन रिजाइन दे रहा है बताईए जरा सबसे पहले सबसे पहला नुकसान समर्थक विद्यस में गोगा तो चोटा बहुत नुकसान उसको भी हुआ है कि हाँ भाई वो उसका मॉराइल डाउन होगा नुक्सान और तो तो कांग्रेस को भी हुआ है नहीं देश के परदान मंत्री मोदी जी की बात कर रहा हूं जिनके चेहरे पर इसकी बात कर रहा हूं साथ रहलिया करने के बाद में आप कौन से काच चुपाएंगे अपने मुगों और वहां पर पाकिस्तान और हिंदुस्तान की बात कर रहे थे वहां दो पर प्चतर की बात कर रहे थे कर रहा हूं सुनने के लिए कोई मुखाई नहीं है सुनी आप लगाने ये वही नहीं भूल गाने या जब बस पास आफ हो गई थी तो जहां मायावती जी ने जहां राहुन गांदी जी न तो यह वही पे मुझ दिखाएंगे चलिए तब धरमीर जी आप मेरे सवाल का जवाद दे दीजिए आप मेरे सवाल का जवाद दे दीजिए एक है मिश्रा जी यूपी से ही सवाद ले लेते हैं सर्फ जना वो तो बताओ जहां आप सब्सक्राइ संब्सक्राइब दो हजार उनीस का चुनाव में उत्तर प्रदेश में भाउचल समाज पार्टी ने दस सीटा पापिजा पराप्त किया है अरे सर्फ दे धरम भी जी धरम बीर जी मेरा क्याना यह है कि एक मिश्राइब कर दी एक मिश्राइब विफ दे लेकर फिसे मिश्राइब कीजे एक मिनट धरम लीर जी मेरा सवाल सुलीजे मेरा सवाल सुन लीजे सर धरमी जी मैं सवाल पूछ लूँ गडवन्दन कहा गया इतना महा गडवन्दन जो बना रहे थे वो कहा गया सर आपकी लीडर जो ये कहती हैं कि हम गेस्ट हाउस कांड भुलाकर हम सपा के साथ जा रहे हैं और एलेक्शन होने के बाद वो हार मांते ह पार खुद गडवन्दन तो रहे हैं हम अपकेले लड़ते तो जादा पायदा होता इन्हों नहीं याद दिला रहे हैं इन्हों नहीं याद दिलाए तभी कर दो लेने दीजिए बोले एक प्राइब कर देंगे आपको लगता है कि अनुझे अपनी आवाज उठानी परती है प्लीज धरम विर्जी मैं अलाओ में करूंगी प्लीज सब्सक्राइब बारती जनता पार्टी की आताश आपकी डिबेट में दिखाये देहें किस तरह से बारती जनता पार्टी के लोग जोग जो सवार्टी टरीके से में आगे मेरे जापॉण वह किए आप मेरे सवाल आपसे मेरे अभी घरंवीर जी घरंवीर एक मिनिट मतलब सवाल मैं पूछू जो गया हो गया हो गया पहली बार तो ऐसे शब्दों का चीर्ण ना करें क्योंकि जंता जो देख रही है ना सर बहुत हस्ती है वाकई मैं अगर मैं भी इस तरह की डिवेट शोस देखती हुना तो क्या बात हो रही है आप मेरे सवाल का जवाब दीजे कि लोग सभा में जिस तरह से महा गडबंधन सिर्फ एक पार्टी को रोकने के लिए आप लोगों ने बनाया था और महा कॉंग्रेस को भी बुला रहे थे कॉंग्रेस हाला कि आखरी तक आई नहीं और ये जो गडबंधन था दोनों लोगों वो तुरंट तूट गया और आपकी ही लीडर ने कहा कि हम अकेले जाते तो जादा अच्छा होता तो ये जंता को दिखनी रहा है क्यों गाउन लेवल पे काम नहीं होते क्यों जरूत अनपड़ी सपा से हाथ मिलाने की देखिए स्विता जी जब बीजेपी के लोग देश का जंडा जराने वाली पार्टी की गोद में जाके बैठ जाएंगे जम्मू पश्मीर में और इस फिरका प्रस्ताक्त हैं इस देश में भाईचारे को नस्ट और ब्रश्ट करना चाहेंगी तब बाबा साब के समिधान क कि सपत लेने वाली पार्टी बहुचल समाज पार्टी इस देश में मनुवादियों को हराने के लिए अगर अवतार लेगी कमेरे अवतार लेगी स्था किसान ओवी सी मैनोटीज के लोगों को लेकूस पार लेंगी तो इसलिए वो कांट बूल गये वो स्टेटमेंट बूल लेकिन आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए तो आप सर भूल क्यों गये आप वो गेस्ट कांड भूल गये इतनी बड़ी बात हो नहीं थी पारती जनता पार्टी के अध्यक्ष अमिच्छा जी और हमारे प्रधान मंतरी अधरनिय नरेंदर मोदी जी का बहुत-बहुत अभिन्न करता हूँ और उनको भी शुब कावनाय देता हूँ धन्यवाद नमस्कार चलिए धरमविर जी प्लीज सवाल का जवाब दीजेगा क्योंकि सवाल यह उटता है सर कि एक बार आप बोलते हैं कि गेस्ट कांड भूल गये तो भूल गे ना गेस्ट हाउस कांड फिर तो गटबंधन रहना चाहीता जैसे आपका कहना है कि हमने घलट डिसिजन ले लिया हमें जाना नहीं चाहिए था 16 सीटे हम लोगों ने जीती 5 सीटा समाजबादी पार्टी ने गटबंधन सही तो जीत करके आये कॉंग्रेस तो थी नहीं सर कॉंग्रेस हमने उनको एक सीट छोड़ी दी उनके लिए अपने असी सीटों से आपने नहीं उतारा कॉंग्रेस का क अगर यह जो यह पता है यह बात आपको चुनाओं के पहले अगर आप यह चीजे देखते यह जो दस सीट आप सही बोली मायावती चुनाओं के बाद कि शायद हम अके लिए लड़ते तो जादा आता जाब यह चीजे आप नहीं समझता रहे हैं और इसकों पाइदा पाइ अकर वो कामयाब नहीं हुआ तो अब यह चुनाओं के बाद रहा और चुनाओं के बाद वाद का गडवंधन क्या बात करते हैं अब यह से संबंधित एक सवाज करने हम जहां तक बात बीजेपी के है तो बीजेपी जुब बीजेपी जो कि आप अच बात मत किजियां ने आज बंड़िए सवाल जन्ता को पिपत्स से बड़ी उमीद थी पूरे देश की जन्ता को इन्हों के लिए जनके अपया धियां इसलिए अरे वकार जी आप जी जो तमाम सपा बस पा और वकार जी अब आप भी है आपको भी इंवाल्व कर लेती है एक मिनट वकार जी और यह यह तीन जो लीडर वैठे इनी से मेरा सवाल है कि सर बीजे पी अपनी स्ट्राटीजी में फेल होती नजर आ रही है राश्ट्रवाद का मुद्दा उठाया हमने भी पूचा कि राज्यों में चुनाओ में मुद् लिए लिए लगता अब आती है विदान सबा की बात देखे हैं हमारी पार्टी नहीं वेली पार्टी उसके बावजूद बहुत अच्छा रही सर जेजेपी कितनी पुरानी है जेजेपी को बदाई है बहुत बढ़िया परफोर्मेंस किया तो सीखना चाहिए ना हर्याना के युआओं ने एक मत लोकर जेजीपी दुश्चंत चोटाला को वोट की गाउंड पी जिस लेवल पे जिस लेवल पर राजनीती करती है कॉंग्रेस आज आज आ जो बिखराव है कॉंग्रेस हरया ना में बहुत अच्छा पफॉर्म कर सकती थी यह जो संजीव कौशिक जी ने बोला यह फूठ है यहीं कॉंग्रेस यहाँ पर उन चीजों को नहीं मैनेज कर पाई समझदार है वो उसने दिखा दिया बार के जिनता पार्टी के आज एगा एलक्षन सार एलक्षन में भी देख लेते हैं एक छोटे से भेग के लिए हमें यहां रुखना पड़ रहा है लेकिन यह जिस तरीके से जो नतीजे सामने आ रहे हैं और जिस तरीके से हर्याणा और मह अगर हम देख ले विदान सबा में तो यहां बीजेपी को अगर चिंतन और चिंता करने की जरूरत है तो तमाम विपक्षिप पार्टियों को अगर उन्हें बढ़त भी मिले तो यह सोचने की जरूरत है कि तस्वीर और अलग हो सकती थी लेकिन उनमें कहां कमी रह गई इस में इस मुगालते में ना रहें कि बीजेपी को कम सीटे मिली तो हमारी काम्याबी आप और काम्याब हो सकते थे सर अब जो आने वाले एलेक्षन है उसके लिए काम कर ले ग्राउंड लेवल पे जनता जिसे देना है वोट वो ज़रूर देगी सभी तमाम जो गेस्ट मेरे सा जुडने के लिए मेरे साथ फिलाल इस बुलेटिन में बस इतना ही दीजे अजाजत एक छोड़े जबरे के लिए रुक रहे हैं जल लोटते हैं